कंगना रनाद की हाली में रिलीज हुई फिल्म सिम्रन की बात करें तो ये फिल्म है प्रफुल पतेल पर बेस्ट जो कंगना का ही फिल्म में नाम है वो एक ऐसी लड़की है जिनका तलाख हो जाता है और वो सबी लड़कों से फलर्ट करती और बिंदास रहती घूंती है पूरी कहानी कंगना के ऊपर ही बेस्ट है कंगना को जुआ करने की लट्वी है अगेन ये एक वुमिन बेस्ट कहानी है जिसमें एक लड़की बिंदास रहती है अपने रूल्स पर अपनी लाइफ जीती है जनरली हिरोइन्स को बॉल्लवूड में ऐसा कम ही देखने को मिलता है क्योंकि किसी को भी हैश बैड एफ बनना पसंद नहीं है कंगना एक एडविंचरस वुमिन दिखाई है इस फिल्म में जुए की लट के साथ साथ फिल्म में कंगना क्रिमिनल भी बन जाती है वो एक बैंक की रॉबरी भी करती है और काफी इंट्रेस्टिंग तरीके से बच भी जाती है जादा तो कुछ नहीं लेकिन हंसल मेता ने कॉमिक स्टोरी बनाई है जिस स्वे आडियंस हस्ती जरूर है एक इंसान का अच्छा वक्त इसमें बीत रहा है वो है कंगना का फिल्म में कंगना के अरावा और कोई स्टार नहीं है जिसके ओपर लाइम लाइट डाली जाए सिमरन के पेरंस ने या उसके फियंसे ने इन सारे ही एक्टर्स ने फिल्म में कुछ भी अड़ अप नहीं किया है अगर आप इमोशनल है और फिल्म से एमोशनली कनेक्ट होते हैं तो सिमरन आपके लिए नहीं है लेकिन अगर आप अपने विजी शेडियूल से हट कर थोड़ी देर के लिए हसना चाहते हैं तो यू कन गो फॉर सिमरन ब्यूरो रपोर्ज इंडियन फिल्म हिस्टरी वा मोर अपडेट्स प्लीज सब्सक्राइब इंडियन फिल्म हिस्टरी